Owaisi ने आज संसद में शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लिया और शपथ ली। शपथ तक ठीक था, लेकिन लास्ट में owaisi ने कहा जय भीम, जय भीम और जय फिलिस्तीन। तो मैं owaisi को कहना चाहूंगा, भारत माता की जय बोलने में तुझे क्यों शर्म आती है भाई? जिस देश में खाता है, जिस देश में पीता है, भारत देश में राजनीति भी करता है और भारत माता की जय बोलने में शर्म आती है। और संसद में शपथ किस प्रकार से ली जाती है, तुम तो नए नहीं हो और बोलने की आवश्यकता भी नहीं है। आज अगर कोई जय इजराइल अगर बोल देता तो आज क्या तुम संसद में बैठते थे? तुरंत संसद के बाहर आकर हंगामा शुरू कर देते थे कि ये फिलिस्तीन के विद्रोह, विद्रोह, विद्रोही है ये लोग और इजराइल के समर्थक है बोल के इस प्रकार का तुम पुकारना शुरू कर देते थे। तो owaisi साहब को कहना चाहूंगा कि ठीक है, अगर तुम्हें इतना ही, अ, फलस्तीन से प्यार है तो क्यों फिलिस्तीन में आप जाकर उनके लोगों के सपोर्ट में क्यों वहां खड़े नहीं हो रहे भाई? जो आज फिलिस्तीन के कई ऐसे लोग हैं जो बंदूक उठाकर अपने आप की रक्षा कर रहे हैं, तो वैसे तुम भी चले जाओ ना फलस्तीन, बंदूक उठा लो, दम अगर है तो। भारत देश में रहकर सिर्फ मीडिया में हेडलाइन बनना, ये कोई भी बन सकता है हेडलाइन, लेकिन अगर सच्चे तुम एक मुसलमान हो और तुम्हें फलस्तीन से अगर इतना ही प्यार है तो चले जाओ फलस्तीन। हाँ, मैं आज पूछना चाहता हूं owaisi को, लेकिन इस तरह से, आ, जो आप जो बता रहे हो, ठीक है, जय भीम हम भी बोलते हैं, जय भीम वो तुम्हारा स्लोगन है, लेकिन फलस्तीन की जय ये थोड़ा सोचने वाली बात है। तो owaisi साहब को मैं सजेशन देता हूं कि एक बार चले जाओ फलस्तीन, पता चल जाएगा कि फलस्तीन में तुम्हारे जैसे लोगों की क्या औकात है। owaisi ने आज संसद में शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लिया और शपथ ली। शपथ तक ठीक था, लेकिन लास्ट में owaisi ने कहा जय भीम, जय भीम और जय फिलिस्तीन। तो मैं owaisi को कहना चाहूंगा, भारत माता की जय बोलने में तुझे क्यों शर्म आती है भाई? जिस देश में खाता है, जिस देश में पीता है, भारत देश में राजनीति भी करता है और भारत माता की जय बोलने में शर्म आती है।
और सांसद में शपथ किस प्रकार से ली जाती है, तुम तो नए नहीं हो और बोलने की आवश्यकता भी नहीं है। आज अगर कोई जय इजराइल अगर बोल देता तो आज क्या तुम संसद में बैठते थे? तुरंत संसद के बाहर आकर हंगामा शुरू कर देते थे कि ये फिलिस्तीन के विद्रोह विद्रोह विद्रोही है ये लोग और इसराइल के समर्थक है बोल के इस प्रकार का तुम पुकारना शुरू कर देते थे। तो owaisi साहब को कहना चाहूंगा कि ठीक है, अगर तुम्हें इतना ही फलस्तीन से प्यार है तो क्यों फिलिस्तीन में आप जाकर उनके लोगों के सपोर्ट में क्यों वहां खड़े नहीं हो रहे भाई? जो आज फिलिस्तीन के कई ऐसे लोग हैं जो बंदूक उठाकर अपने आप की रक्षा कर रहे हैं, तो वैसे तुम भी चले जाओ ना फलस्तीन, बंदूक उठा लो, दम अगर है तो। भारत देश में रहकर सिर्फ मीडिया में हेडलाइन बनना, ये कोई भी बन सकता है हेडलाइन, लेकिन अगर सच्चे तुम एक मुसलमान हो और तुम्हें फलस्तीन से अगर इतना ही प्यार है तो चले जाओ फलस्तीन। हाँ, मैं आज पूछना चाहता हूं owaisi को, लेकिन इस तरह से आ, जो आप जो बता रहे हो, ठीक है, जय भीम हम भी बोलते हैं, जय भीम वो तुम्हारा स्लोगन है, लेकिन फलस्तीन की जय ये थोड़ा सोचने वाली बात है। तो owaisi साहब को मैं सजेशन देता हूं कि एक बार चले जाओ फलस्तीन, पता चल जाएगा कि फलस्तीन में तुम्हारे जैसे लोगों की क्या औकात है।